बालको आपड़े पाठ बार दुमदुमा गाउं के बच्चे पूरो केरियो वे पुन्डावर्तन त्रोण हिंदी में अठ्छिया सिपाना उपर पुस्तक्त में खुलू राग जो उसमें एक चीत्र दिया गिया है पुन्डावर्तन तीन में पहला प्रश्ण है वो चीत्र में जो दिखाई देता है उसके बारे में आपने पाँच वाक्य लिखेंगे याने के चीत्र में क्या-क्या दिखाई देता है तो यह चीत्र में एक लड़का है वे खेल रहा है उसके हाथ में बोल है बोल है लेके गेंद दड़ो होचे ने गज्जाते में कहीं यहां हरा कहां से पेड के निचे एक लड़का बेठा है इस जितर में आठ फूल है इस तरह आप जो दिखाई देता है उसी तरह पांच वाक्य लिख लिजिए प्रश्ण दो सिखो कविता का सस्वर गान कीजिए यह लेके कविता गावाने आपड़े कविता सिखी गया ने तो एना पर्थि तमें कविता नो राग जीरी ते आवडेरी ते गावानो प्रयेतन करजो प्रश्ण त्रण नीचे दिये गए शब्दों में से संग्या विशेशान और क्रिया पड़ूंड कर तालिका में लिखिये और वाक्य प्रयोक कीजिए तो उसमें नर्मदा, हिमालाई चलना, छोटा, खेलना सफेद, लिखना गंगा, थोडा तो आपदाज शब्दों चेने तो ये त्रणें संग्या विशेशन ने क्रिया ये प्रमाने आपड़े भर्गी करण करवानों चे तालिका में लिखना है संग्या है पहला तो संग्या में क्या आता है विशेशन में क्या आता है और क्रिया में क्या आता है तो सबसे पहला शब्द है नर्मदा तो नर्मदा कहा शब्द लिखेंगे आप नर्मदा संग्या शब्द है तो संग्या के भाग में नर्मदा लिखेंगे दुसरा है हिमाले तो हिमाले भी संग्या है तो धर्मदा के नीचे हिमाले लिखेंगे चलना तो वो क्रिया है तो क्रिया के भाग में लिखेंगे चलना छोटा तो विशेशन छोटा ले थोड़ू के हमगे छोटा तो विशेशन के नीचे लिखेंगे खेलना खेलना याने के क्रिया है वो तो क्रिया के फाग में लिखेंगे सफेद, तो सफेद क्या है, तो विशेशन, तो विशेशन के नीजे लिखेंगे, लिखना, तो लिखना वो भी एक क्रिया है, तो वो एक क्रिया के फाग में लिखेंगे, गंगा, तो गंगा क्या है, तो संग्या, तो संग्या के नीजे लि लिखेंगे और थोड़ा तो विशेशन है तो ए विशेशन के भाग में लिखेंगे तो इस तरह वर्गी कुरूत किजिए संग्या विशेशन और क्रिया अब आगे प्रश्न चार निम्नल लिखीत मोहावरे का अर्थ देखकर वाक्य प्रयोक किजिए तो पहला क्या है शिश जुकाना तो उसका अर्थे विन्नम्र होना उचे चड़ना तो उसका अर्थे उन्नती करना त्रण नेक रास्ते पर चलना सही रास्ते पर चलना मुह में पाने आना इन अर्थे खाने की इच्छा होना तो इस तरह चार मोहावरे है उसका अर्थ आप लिख लेंगे खो एक चोटी कहानी बनाई है जिसमें इन चारों मुहावरों का प्रयोग हो तो अपने हिसाब से वो मुहावरा आजाए इसंतरह आप अपने हिसाब से कहानी बनाकर हफिला बगदाल की और चाहा रहा था तो उसका उत्तर है काफलो अटले के टोडू बगदा तरब चे रहिय हतू चे रहिय हतू दूसरा करेला कडवा होता है कारेलू कडवू होई छे त्रण दीपक रुष्णी देता है दीवो प्रकाश आपे छे गंदगी बहुत से रोगो की जड है गंदगी किटला है लेगे घंदा बदायें केटला है रोगोनू मूल छे लोकी और गाजर का हलवा बनता है दूदी अने गाजर नो हलवो बने छे तो आरे ते पांच वाक्या छे हिंदीमा एन गुजराती अपने जे ते समझे वे ते लखवानों छे प्रश्ण चो सही वीकल्प चुनकर रिक खेट खेलता हुँ खेलता हुँ एक वचन चे अने तो में आतला हुँ में केट खेलता हुँ तो क्या लिखेंगे मैं लिखेंगे हम नहीं हम गलत है यह किताब-हिरैन खालों गफेट की दूसरा की लखेंगे ખलજિગ્યा લડકે હે ઉપર જો મીંડુ અનુસવાર છે તો 2 વચન છે તો એહ વચન છે તો એ એ લખવાન એ લડકે હઈ पानी खाल जिग्या मगर है तो पानी मे, पानी मा यहां केर, मेनी उपर मिंडूँ छे मे, बे मात्रा वाडू मे छे तो उन फा एने रत तो ए न आवे, तो मे पेलू मे छे, ए लखवानू छे आमके पेढे खाल जिग्या बहुत आम लगे है ये आमके पेड है, खाल जीग्या रंग काला है, उसका पेलू जे छे शब्द ए, उसका इसका ने, उसका रंग काला है, तो या निविया से पाना नू काम पूरू ताई, अगड़वे पाना नंबर 9, तो उसमें क्या है? प्रश्ण साथ, निचे दिये गए संकेतों का पहचानकर हिंदी में नाम लिखिये, तो उसमें पहला चित्रा है, थोभो स्टोप लेख्यू चैने, एनि निचे हिंदी मां शुब लक्षू अपड़े ठहरिये, तो आरे त्या आपड़े आगड़ावी जिग्यू छे, पने आ प्रमान अपड़े लक्षू, प्रवेश बंध, अटली नो एंटरे, तो एनिया प्रवेश निशेत, मनाई चेमें, प्रवेश निशेत, एनि इचे लखवानों छे, एक मार्गी असंकेत, भनवे कहीने सिग्नल, तो एमा एक तरफ रस्तो जवानों खुल लोई, तो एक तर पड़े, आगे रास्ता चोडा है, एम वाक्ये लखवानों, एक साइकल बत्तावी चे, एना पर छो एक निशान केरी चे, लिटी, साइकल माटे प्रती बंधें, तो साइकल निशेध, इले साइकल लिजन मनाई चें, पची गोडा का रस्ता, राउंड अबाउट के ने, त रित्ये तमार लखवानू, तो जे गुजरादी ने, इंगलीश मा लखेल, आगे निशेध, आपड़े हिंदी लखवानू, छे, प्रश्न आठ, निशे दिये गए प्रत्यक विशेई पर पाच-पाच वाक्ये लिखे, तोसमें मेरा परिवार, एले के तमारा कुटम विश लखवाना पाच वाक्यो, सबजी मंडी, एले के शाक भाजी, निशे मार्केट छे ना विशे, तमार बज़ार, शाक भाजी नी बज़ार मा जिये तमने चुवा मले एना विशे लखवानू, त्रोन मेरा प्रिया, मेरी प्रिया सबजी, एले मारो, तमने जे भावतु है, ये वालो के वैशाक, तो तमने जे भावतु है ना विशे, तमें पाच वाक्यो, तो आरे ते त्रोनी खुब सेलाने समझन पड़े वाच्चे, तो प्रियात न कर जो, रफ नोट मा लखवानू छे, पाके नोट मा लखवानू ना थी, तो पाच वाक्यो तमारे जाते लख लख्षो, नीचे दिये गए वाक्यों में रिखांकित शब्दों पर बल दे कर बोलिये, वाक्या इना इच्छे, पन आपड़े क्या भार देवानू छे, में सब्जियो का सर्ताज हूं, तो में शब्दनी नीचे लिटी छे ने, तो में शब्दाव पर बल दे कर अड़े एने वधारे वारत्य आटकवानू एड़े बोल बातवानू छे, में सब्जियो का सर्ताज हूं, सब्जियो का सर्ताज हूं, तो आरे ते भी जुचे मोर अमारा राष्टिय पक्षी है तो मूर निनी चे लिटी करी चे नता हुच्छे, लिटी करी चे ए शब्द उपर आपड़े भार देशु, मूर हमारा राष्ट्री ये पक्षि है, हमारा शब्द चे निचे लिटी चे ला अपड़े भारदे ने बढ़ देकर बुल सु मोर हमारा राष्ट्रिय पक्षी है तो राष्ट्रिय शब्द चे ना पर भारदेवानो में कल राम पूर गया था में तो में शब्दा निचे लिटी छे में कल राम पूर गया था में कल राम पूर गया था तो राम पूर शब्दा उपर लिटी करे लिशे निचे तो अपड़ एना पर भार देश तो आरे ते खाली वाक्यों छे ये जोईने दलकी तमारे लखवाना छे आप पुन्डावर तंत्रण नी PDF तो मोगलीश पन तमारे जहाते पन तमे लखवानो प्रयत्न करी शक्सो तो ये पुन्डावर तंत्रण छे आपड़ु पूरु थाई छे नेव उपाना अपर आउजो बालको